नमस्कार साथियों, CBVikal ITI गुरु में आप सभी का स्वागत है। यूपी iTi merit list आने के बाद लोगों ने अपना मेरिट लिस्ट चेक किया, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका लिस्ट में नाम तो आ चुका है, फिर भी उनको कुछ समस्याएं हैं, कुछ प्रॉब्लम है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं, जैसे मान लीजिए कोई जो है राजकीय में और प्राइवेट में दोनों भरा था, तो उसमें जो है राजकीय में तो नहीं है, प्राइवेट में आ चुका है। बहुत लोग का मन में सवाल यही है कि अगर प्राइवेट में आ चुका है फर्स्ट लिस्ट में, तो क्या अगली लिस्ट में आने की संभावना है, या फिर जो है जो सेकेंड लिस्ट जारी होगी या थर्ड लिस्ट जारी होगी, क्या वो लिस्ट में iTi में हमारा नाम आ जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपका डाउट जो वो क्लियर होने वाला है कि अगर आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया है तो क्या सेकंड लिस्ट में भी आपका नाम आ सकता है, या फिर अगली किसी भी लिस्ट में आपका नाम आ सकता है या नहीं आ सकता है। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप जो है आपका नाम चाहे राजकीय में आया हो चाहे प्राइवेट में आया हो, किसी भी संस्थान में अगर एक बार आ जाता है फर्स्ट लिस्ट में या फिर सेकंड लिस्ट में, मतलब एक बार जब आपका आ जाता है तो फिर अगली लिस्ट में आपका नाम नहीं आता है। यही इस बात की सच्चाई है। अगर आपका राजकीय में आ जाता है तो आप जो है अगर उसे चेंज करना चाहते हैं, अगर आप मनपसंद कॉलेज और ट्रेन नहीं मिला है तो चेंज कर सकते हैं, चेंज करने का ऑप्शन होता है। लेकिन अगली लिस्ट में जो लोग वेट कर लेते हैं कि जो है मुझे वेट करना चाहिए अगली लिस्ट के लिए, तो दोस्तों आपको अगली लिस्ट में नाम देखने को नहीं मिलेगा। आपका पहली लिस्ट में अगर नाम आ जाता है, चाहे प्राइवेट में या फिर चाहे राजकीय में, आपका अगली लिस्ट में नाम नहीं आता है। हाँ, कॉलेज और ट्रेड चेंज करने का ऑप्शन होता है, फ्लोट और फ्रीजी के माध्यम से आप चेंज कर सकते हैं जिनका नाम फर्स्ट लिस्ट में आ जाता है। अब यहाँ बात ये होती है कि मान लेते हैं जिनका नाम निजी iTi में आ जाता है, तो देखिए निजी iTi में आने के बाद जैसे आपने गवर्नमेंट और राजकीय दोनों भरा था, ठीक है, मतलब सॉरी राजकीय और प्राइवेट आपने दोनों भरा था, तो होता क्या है कि आपका राजकीय में अगर सीटें फुल हो जाती हैं या फिर जो है आपके कैटेगरी के अनुसार, क्योंकि मेरिट बनने का जो सिलसिला होता है वो अलग अलग कैटेगरी के अनुसार होता है, अलग अलग ब्लॉक के अनुसार, अलग कॉलेज के अनुसार, अलग अलग ट्रेड के अनुसार होता है। तो मान लेते हैं सीटें भर गया होगा, इसलिए आपको प्राइवेट में दे दिया है। तो प्राइवेट में जो है आप किसी भी कॉलेज में जाके करा सकते हैं अपना, अगर आपका नाम आता है तो किसी भी कॉलेज में जाके अपना एडमिशन करा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से जो है आपका ये डाउट क्लियर हो चुका होगा। I hope कि आपका जो मन में शंका संदेह होगा खत्म हो चुका होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.